हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे active link in our navigation bar. Believe me guys, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले आप यहाँ देख लीजिए, ठीक है, आ, ये था मेरा कोड जिस पे हम काम कर रहे हैं एंड ये था मेरा ये वाला पर्टिकुलर कोड। अब ध्यान से देखना, मैं अबाउट पेज पे हूँ, बट ये पार्ट अगर मैं आपको दिखाऊँ आप बिल्कुल भी नहीं कह सकते फिलहाल अभी मैं कौन से पेज पे हूँ। लेट से मैं कॉन्टैक्ट पेज पे हूँ, मैं अगेन यहाँ पे चलता हूँ, है ना, इस तरीके से। अब आप मुझे बताओ, आपको ये पर्टिकुलर navigation bar देख के कुछ आइडिया आ रहा है कि आपका जो करंट एक्टिव पेज है वो कौन सा है? नहीं। बट वहीं अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ, लेट से मैंने कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर दिया एंड मैं अब अगर इस तरीके से आपको दिखाऊँ तो कहीं ना कहीं आपका ध्यान ज़रूर कॉन्टैक्ट पे जा रहा है। आप ये बोल रहे हो भाई सब तो काले, लेकिन ये हल्का सा मुझे ब्लू क्यों दिखाई दे रहा है, राइट? तो कहीं ना कहीं आपका मेजरली जाएगा कि हाँ भाई कॉन्टैक्ट, शायद अभी आप कॉन्टैक्ट पेज पे हो। So this is the beauty of your active link and believe me in React Router ये बच्चों का काम है। लाइक like, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि लाइक कल की वीडियो में जो हमने navigation bar क्रिएट किया है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, आप इमेजिन नहीं कर सकते, इतना ईजी है ये। देखो <laughs> I know आपको पूरा एक्साइटमेंट हो रहा है, बट फिर से एक और चीज़ इसका, क्योंकि किसी की वैल्यू हमें तभी पता चलता है ना जब वो चले जाते हैं, राइट? तो वैसे ही है, यहाँ पे देखो हमें क्या नहीं लगता था, यहाँ पे आप देख सकते हो लाइक इसमें मुझे जावास्क्रिप्ट का बहुत कोड लिखना पड़ता उसको प्राप्त करने के लिए, एक्टिव है या नहीं, पूरा सी एस एस लगाओ, ये करो। बट इन React Router आप नोटिस नहीं करोगे, आई I mean mean, आप देख, आ, एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ। We have this header container nav U L, perfect, ठीक है, ध्यान से देखो। तो आ, आप देखिएगा इस ना, मैं ना सबका जो नैव लिंक है, एंड हाँ एक और चीज़, सॉरी कल के वीडियो में मैं बताना भूल गया, दो आप लिखते नैव लिंक को, बट वो आपका रहता, आई I mean mean, जब वो लाइक आपको रेंडर होके मिलता है, राइट, वो आपका एंकर टैग ही रहता है। एंड एक चीज़ नोटिस की कि नहीं आपने, एंड that is कि बाय डिफॉल्ट एक्टिव क्लास आपको यहाँ पे दिख रहा है। देखो अभी मैं अबाउट पे क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस, सी देखा आपने, did you noticed और not, but यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक एक्टिव क्लास ऑटोमेटिक ही वो ऐड कर देता है, React Router automatic active class add कर देता है। एंड अगर मैं मूवी ये वाला जो पार्ट ध्यान से देखना इस पर्टिकुलर पे, ठीक है, इस पर्टिकुलर पे फिलहाल अभी एक्टिव इधर है, बट the moment मैं मूवीज पे क्लिक करूंगा, बूम गाइस, सी ये देखो क्या हो गया, देख रहे हो आप, देख रहे हो ना आप, एक्टिव, मतलब कितना ऑसम है ना React Router की, लाइक द मोमेंट आप क्लिक करते हो एक्टिव वो ऐड कर देता। बट हाँ, एंड ये ऑलरेडी मेरा काम कर भी रहा है, देखो ना अबाउट पे ये देखो ना कलर चेंज हो चुका है। तो एक तो सिंपल तरीका यही है कि जस्ट बाय डिफॉल्ट वो एक एक्टिव क्लास हमें ऐड करके देता है, तो आपको कुछ नहीं करना है, you need to go to your like C S S file. यहाँ पे I guess मैंने कहीं तो भी एक्टिव क्लास यूज़ किया हुआ है, हाँ ठीक है, ये देखो एक्टिव क्लास मैंने यूज़ कर रखा है एंड कलर ये चेंज कर दी। सिर्फ आप dot active class C S S में जाके दे दोगे तो आपका काम हो जाएगा।
आपका काम हो जाएगा, इतना सिंपल है। लेकिन मैंने आपसे प्रॉमिस किया था मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा, ठीक है। वो तीन तरीके देख लीजिए आप यहाँ पे। तो एक तो है लाइक बहुत बार हम className के थ्रू काम करते हैं, बहुत बार हम डायरेक्टली स्टाइल दे सकते हैं, एंड एक और तरीका है जिसमें हम फंक्शन भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तीनों तरीके मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा एंड आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सो गाइस बताना चाहूँगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा नीड है क्योंकि आजकल चैनल थोड़ा डाउन चल रहा है, I don't know भाई क्या हो गया, बट आपकी नीड है गाइस। प्लीज़ वीडियो पसंद आता तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भर भर के शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कुछ डाउट हो, अगर आप कुछ और देखना चाहते हो, लाइक आपके मन में कि भाई थोड़ा एडवांस बता दे, तो कमेंट तो कीजिए कि आप क्या देखना चाहते हो, मैं हूँ आपके लिए यहाँ पे। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, है ना। नेक्स्ट टारगेट सेवन लाख सब्सक्राइबर है, दो सेकंड का काम है, बटन पे क्लिक किया ख़त्म, है ना। लाइक मुझे मोटिवेशन मिलता है, पैसे कुछ नहीं जाने वाले। ऑलराइट, ठीक है, तो आ, देख लीजिए फिर, बहुत औसम है, तीन तरीके बताऊंगा, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले let's go with our classes वाला स्टाइल, ठीक है। एक तो पता चल गया, पहला स्टाइल तो ये कि बाय डिफॉल्ट एक एक्टिव क्लास हमें मिल ही जाता है, तो जस्ट आप dot active and colour change कर दो, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो मैं वापस चलता हूँ मेरे हेडर पे, तो let's go with a class वाला स्टाइल। मैं लेट्स से ये होम वाले पे चलता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे className तो ऑलरेडी है, तो अब मैंने क्या करता हूँ, ये ध्यान से देखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, आपको समझना पड़ेगा सारी सारी चीज़ें कि कंडीशनल स्टाइलिंग आप कैसे कर सकते हो। सो, मैं जावास्क्रिप्ट का कोड लिखना चाहता हूँ, सो हमें यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लगेगा। सो गाइस मुझे इसको भी हटाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि className में कैसे हम स्टाइल ऐड कर सकते हैं, तो उसके लिए we need to create a function. मैं एक फैट एरो फंक्शन क्रिएट कर रहा हूँ। इसके अंदर भी मुझे फर्दर डिस्ट्रक्चर करके मुझे एक प्रॉप्स मिलता है, एक ठीक है, जिसको आप पैरामीटर कह सकते हो, and that is your is active. तो ये एक ऐसी प्रॉपर्टी जो बाय डिफॉल्ट React Router हमें प्रोवाइड करती है, एंड ये मेक श्योर करता है कि कब आप उस लिंक पे क्लिक करते हो, तो चेक करता है कि इसका ये जो ट्रू वाली एट्रीब्यूट है क्या वो मैच कर रही है या नहीं हमारे नैब लिंक से, ठीक है। तो ये बाय डिफॉल्ट हमें मिलता है, एंड आपको एक कर्ली ब्रेसेस देना पड़ेगा बिकॉज हम एक फैट एरो फंक्शन लिख रहे हैं, एंड यहाँ पे आपको रिटर्न कीवर्ड लिख के देन अगेन एक और कर्ली ब्रेसेस आपको देना पड़ेगा। आ, ये जो इज एक्टिव है इसके बेस पे आप कंडीशनल ऑपरेटर लगा सकते हो कि हाँ अगर इज एक्टिव ट्रू है देन अब जैसे कि हमारा ये नैब लिंक, जैसे कि ये वाला जो पर्टिकुलर क्लास है ना, हर एक में ये डिफ़ॉल्ट क्लास है, तो ये आप ऐड कीजिए एंड साथ ही साथ एक्टिव क्लास आप ऐड कर दीजिए। दो ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट मिल रहा है, बट हम ये अपने एंड से मेक श्योर कर रहे हैं कि नहीं हमें ये चाहिए ही चाहिए, ठीक है। या आप तो ये एक्टिव के बदले आप कुछ और क्लास भी दे सकते हो यहाँ पे, या तो आप एक्टिव ना दो डायरेक्टली इसी पे ही वो भी कर सकते हो, बट ठीक है। एंड यहाँ पे आप बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये जो नैब लिंक है वो तो रखिए ही रखिए, नैब हाइफन लिंक, ठीक है, या दिस इज इट. अब आपको लग रहा होगा यार ये इस तरीके से मुझे क्यों मिल रहा है, तो उसके पीछे भी बहुत सारे रीज़न है, है ना। तो सबसे पहले तो आ, मैं इसको पूरा हटा देता क्योंकि रिटर्न के साथ डायरेक्टली मैं इसको लिख सकता था, ठीक है। एंड आई जस्ट नोटिस या आप ऐसे कर सकते थे गाइस, मुझे लग रहा है इसको हम और फर्दर कम कर सकते हैं। I mean fat arrow function की ब्यूटी क्या थी? ब्यूटी यही थी कि अगर एक सिंगल लाइन ऑफ कोड हो, एक सेकेंड मैं किसको डिलीट कर रहा हूँ, एंड इसको अगर all right all right all right, I guess now it's like ये आप लोगों के लिए और ज़्यादा बेटर हो गया। लेट्स चेक इट आउट, है ना। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड एक काम करता हूँ, यहाँ पे चलते हैं, इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ, होम अबाउट मूवीज़ या परफेक्ट, ये तो काम कर रहा है, ये काम कर रहा है। कंसोल पे मैं चलता हूँ एंड एलिमेंट्स अगेन यहाँ पे div nav U L, all right, यह काम कर रहा है। अबाउट हटाया या एक्टिव आ गया, चलो सही है, ये मेरा काम कर रहा है। तो पहला तरीका तो ये था कि आप इस तरीके से काम कर सकते हो एंड ब्यूटी ये है, अब आप यहाँ पे कितने भी क्लासेस ऐड कर सकते हो। मैंने सिर्फ एक्टिव लिखा, द मोमेंट अगर मैं active link कर देता हूँ तो I know अब आपके माइंड में एक चीज़ खटक रहा है आपको, एंड दैट इज़ भाई जब बाय डिफॉल्ट आपको एक्टिव मिल रहा है, क्यों हम उंगली कर रहे हैं यहाँ पे ऐसे अपना खुद का कोड लिख के इतना बड़ा वो भी। अब मैं आपको बताता हूँ, द मोमेंट अगर आप className यूज़ करते हो और इज़ एक्टिव का आप यूज़ लेते हो तो वो जो एक डिफ़ॉल्ट बिहेवियर था ना जो एक्टिव हमें मिल रहा था, अब नहीं मिलने वाला। ध्यान से देखना, मैं इंस्पेक्ट पे चलता हूँ। एक तो बार बार इसको ओपन करना भी एक झंझट ही है, है ना, क्योंकि all right see we have this active link, about पे गया चला गया, मैं अगेन होम पे आया, नोटिस किया आपने? अब मैं अगर आ, देखना यहाँ पे अभी होम अबाउट पे जा रहा हूँ, ये देखो, did you notice और नॉट, बट द मोमेंट वो className यूज़ करता हूँ जिसमें मैं इज़ एक्टिव वाला जो पैरामीटर यूज़ करता हूँ, तो ये एक जो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर था ना ये एक्टिव क्लास देने वाला, वो ख़त्म हो जाता है। देन हम अपना खुद का एक एक्टिव क्लास दे सकते हैं। दैट्स वाई, दैट्स वाई ये वाला पार्ट पे active link ऐड होगा, ना कि एक एक्टिव। देखा, ये देखो मैंने active link लिखा, तो अब ये active link मुझे बताएगा कि एक्टिव है या नहीं, एंड इसको मैं स्टाइल करके मैं कलर चेंज कर सकता हूँ। तो पता चल गया ना कि द मोमेंट वो लिखा तो आपका वो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर चला जाता है। ऑलराइट, ठीक है, एक तो ये तरीका था, अबाउट पे चलता है। दूसरा तरीका क्या मैं आपको बताता हूँ। दूसरा ये कि हम इनलाइन सी एस एस भी तो कर सकते हैं। आप लेट से आप टेलविंड सी एस एस कर रहे हो, राइट। एंड गाइस यहाँ पे सेम वही जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, एंड मुझे लगता है शायद उस समय मैंने एक मिस्टेक ये कर दी कि स्टाइल वाले में मैंने आपको वो वाला बता दिया था। मैंने कुछ ऐसे बताया था ना जब हम क्लासेस यूज़ कर रहे थे className, but className तो कितनी ईजीली हो गई।
यहाँ पे भी सेम हुई है, फिर से इज़ एक्टिव बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलता है। अब यहाँ पे हम रिटर्न क्यों लिख रहे हैं पता है? रिटर्न इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि स्टाइल एट्रीब्यूट की मदद से हम आ, क्या करते हैं, बेसिकली कलर पास करते हैं ना। जैसे स्टाइल दिया कि हाँ इस पर्टिकुलर एलिमेंट, इस पर्टिकुलर एलिमेंट का कलर आप ये दे दीजिए, समझ रहे हो, बैकग्राउंड कलर ये ऐड कर दीजिए। हम स्टाइल की मदद से ये करते हैं। तो मैं जैसे ये बोल सकता हूँ कि वो जो ब्लू कलर मुझे मिल रहा था, मैं अब मुझे इस तरीके से बताना पड़ेगा, हाँ इसका जो कलर होगा, ठीक है, आप समझ रहे हो ना। अब ऑब्वियसली मैं यहाँ पे ये नहीं कर सकता, यहाँ पे ये तो बेसिकली प्रॉपर्टी हुई, कलर रेड ब्लू ग्रीन में कर सकता हूँ, बट मैं डायरेक्टली नहीं कर सकता। अब मुझे इज़ एक्टिव पे जाना पड़ेगा इस तरीके से। हाँ अगर इसका कलर है तो ब्लू, नहीं तो ब्लैक। तो थोड़ी देर पहले जो मैंने आपको className के लिए बताया तो वो स्टाइल के लिए था, I am really sorry, but मैंने आपको करेक्ट करके बताया भी कितना ईजी हमारा ये काम हो गया। एंड ये आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। एक काम करता हूँ, मैं इसको रेड कर देता हूँ ताकि आपको पता चले, है ना। यहाँ पे हम चलते हैं, so it's a home page and अगर मैं अबाउट पेज चलता हूँ, बूम गाइस सी, ये देख लो, मतलब मेरा काम कर रहा है। देखो ना अबाउट पेज का कलर रेड हो गया है, कैसे लगा। एंड ये है ना, मत कितना औसम लग रहा है ये। मूवीज़ पे चलूँगा, ये वाप मतलब सारा है, बट इसका कलर हमने कर दी रेड। इट मीन्स कि हाँ ये स्टाइल वाला तरीका आप अपना सकते हो। तो हमने className देखा, हमने स्टाइल देखा, एंड स्टार्टिंग में डिफ़ॉल्ट बिहेवियर एक्टिव तो पहले ही देख लिया था। अब जो तीसरा तरीका है मैं आपको बताता हूँ, एंड दैट इज़ कहीं ना कहीं भाई <laughs> ये बहुत टाइम पास कोड है, ये मुझे लिटरली पसंद नहीं आया ये। तो आप क्या कर सकते हो ना, इसी को ही कॉपी करो, मूवीज़ पे चलते हैं, ठीक है। मूवीज़ पे गया मैं, इतना सारा कोड क्यों लिखूं भाई, किस खुशी में लिखूं मैं, समझ रहे हो क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। मैं मुझे नहीं चाहिए सब, मैं बोल दूंगा आ, मैं गेट नैवलिंक स्टाइल, मैं फंक्शन यहाँ पे कॉल करना चाहूँगा एंड यहाँ पे हम चलते हैं। So it's a const get navlink style and yeah this is it. And I guess I guess I guess मुझे पूरा स्टाइल का स्टाइल नहीं उठाना था, ये जो पार्ट है मुझे सिर्फ इतना चाहिए था एंड इसकी भी मुझे कोई नीड नहीं थी, मैं डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकता था। या दिस इज इट, आप देख सकते हो। सो गाइस कैसा लगा आपको ये, है ना कितना ज़्यादा ऑसम कि डायरेक्टली एक फंक्शन ही आपने बना लिया। एंड वो जो फंक्शन है देखो ना, इतना लंबा के बदले अब ये कितना सिंपल लग रहा है ना, सो ब्यूटीफुल सो एलिगेंट है ना, वैसा वाला फील दे रहा है ये, आप देख सकते हो यहाँ पे।
आ, एक काम करता हूँ, इसका मैं फिर कलर चेंज कर देता हूँ, रेड के बदले इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ, ताकि हमें पता चले कि डिफरेंट डिफरेंट का हमें डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट आ रहा है भाई। मूवीज़ पे बूम गाइस, सी ये देख लीजिए, ये देखो अबाउट होम पे अपना ब्लू कलर है, अबाउट पे रेड कलर हमने देख लिया, मूवीज़ मैंने ग्रीन की थी, ग्रीन हो गया। तो हमने आज इस वीडियो में तीन तरीके देखे कि आप जो हमारा active link है उसको आप कैसे अचीव कर सकते हो। सो गाइस यार दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई रियली होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। सो, uh, मैं अगर सच बोलूँ आपको तो कहीं ना कहीं ये स्टाइल वाला पार्ट तो मुझे थोड़ा सा ओवर लग रहा है, इवन ये तो महा ओवर है ये, बट हाँ ये परफेक्ट रहेगा क्योंकि ठीक है यार क्या हो गया तो, है ना, ये मेरे हिसाब से ये सही है। इवन ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ना, आप लगे तो आप इसको भी एक, अ, फंक्शन बना दो एंड जस्ट यहाँ पे पास कर दो, जो मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा further improvement, but I think class name is fine. Else अगर आपका एप्लीकेशन थोड़ा, अ, मतलब ओके है, इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, देन बाय डिफ़ॉल्ट जो active link हमें I mean active class add हो जाता है, ख़त्म, क्यों इतना झंझट करना, <laughs> डायरेक्ट हो जाता है उसी से ही, ठीक है। So yeah this is it, I hope video बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। एंड, uh, जो जो वीडियो मैं जिस जिस दिन बताता हूँ गाइस, प्लीज़ आप उसी को ही प्रैक्टिस कीजिए, उसको फर्दर और डिग करने की कोशिश कीजिए कि भाई और क्या है और हम क्या कर सकते हैं। नैव लिंक में जैसे मैंने आपको बताया, we have is pending, we have is transition, pending यार एक और कुछ तो भी ट्रांजिशन होगा यहाँ पे या यहाँ पे है। तो आप देखिए कि ये पेंडिंग क्या है, ये इस ट्रांजिशन क्या है, इसका क्या काम है, ये जो कोड आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसको मैं कहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। तो ऐसी चीज़ों को आपको खुद से जब तक आप चेकआउट नहीं करोगे गाइस, तब तक आपको, अ, लाइक एक tutorial हेल में आप फंसे रहोगे, क्योंकि जितना मैं बताऊंगा उतना आप सीखोगे, तो आप कभी मेरे से आगे नहीं बढ़ पाओगे फिर। बट जितना मुझे आता उतना तो मैं सिखा रहा हूँ, लेकिन आप उसके बल, अ, अलावा और भी ज़्यादा सीखोगे तो लाइक आप मेरे से आगे निकल जाओगे, जो कि बहुत अच्छी बात है, <laughs> है ना। या this is it guys, please video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। कुछ भी मन में खटास हो, डाउट हो, या अगर आप कुछ और चीज़ देखना चाहते हो कमेंट कीजिए, मैं हूँ यहाँ पे, मैं चाहता हूँ आप कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट कीजिए मेरे वीडियोस के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो चैनल ग्रो नहीं होगा, मुझे डिमोटिवेशन मिल जाएगा फिर, इसलिए गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ मैं कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.